आपके अपने YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज के video में हम बात करने वाले हैं रूपश्री स्कीम 2023 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के video में हम बात करेंगे Rupashree Prakalpa क्या है, किस तरीके से आप इसको ऑनलाइन या ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हो, क्या इसका ऑब्जेक्टिव है, क्या बेनिफिट है, क्या क्राइटेरिया है, क्या एप्लीकेशन प्रोसेस है, किस तरीके से आप फॉर्म कलेक्ट करोगे, एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करोगे और किस तरीके से आप सबमिट करोगे, तमाम टॉपिक पे आज के video में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों video को पूरा देखें और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो दोस्तों आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि फ्यूचर में जब भी कोई नया video आएगा तो दोस्तों उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि रूपश्री स्कीम आखिरकार है क्या। तो दोस्तों रूपश्री स्कीम जो है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के तरफ से मिलने वाला एक वन टाइम फाइनेंशियल ग्रांट है। जी हाँ दोस्तों, जो कि ऐसा गर्ल्स को दिया जाता है जिनका फैमिली बैकग्राउंड जो है वो बहुत पुअर है, जिनका फाइनेंशियल बैकग्राउंड बहुत पुअर है और उनका जो है वो मैरिज में यानी शादी में गवर्नमेंट की तरफ से ये स्कीम का लाभ दिया जाता है ताकि फैमिली बैकग्राउंड फाइनेंशियल बैकग्राउंड ख़राब होने की वजह से, पुअर होने की वजह से उनका शादी में कोई दिक्कत नहीं आए और किसी भी लड़की का शादी जो है ये पैसे से यानी पच्चीस हज़ार रुपये से अच्छा से हो सके। तो दोस्तों अगर हम लोग रूपश्री स्कीम का ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करें तो गवर्नमेंट का एकदम साफ ऑब्जेक्टिव है, जो फैमिली पुअर रहते हैं और जिनका लड़की का मैरिज वगैरह रहता है तो बहुत सारा लोन वगैरह का चक्कर में बढ़ जा पड़ जाते हैं, बहुत हाई इंटरेस्ट में ले लेते हैं और बाद में जो है लोन वगैरह नहीं चुका सकते हैं तो बहुत सारा सुसाइड वगैरह का केस भी वेस्ट बंगाल में आते रहते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट ने ये इनिशिएटिव लिया है कि गवर्नमेंट की तरफ से जो है तमाम लड़कियों का शादी में ये पैसा दिया जाए जो अप्लाई कर सकते हैं, जो क्राइटेरिया में फ़िट होते हैं, जो सच में पुअर फैमिली बैकग्राउंड या जिनका फाइनेंशियल बैकग्राउंड अच्छा नहीं है वो लोग ये स्कीम के लिए अप्लाई करें, उनको गवर्नमेंट की तरफ से पैसा दिया जाएगा। कोई भी लोन वगैरह लेने का ज़रूरत नहीं है, हाई इंटरेस्ट में गवर्नमेंट का पैसा से जो है वो अपना लड़की का शादी करा सकते हैं लोन वगैरह बिना लोन वगैरह का झमेला का। तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है रूपश्री स्कीम के लिए। तो दोस्तों आपको बता दें कि सबसे पहले जो है लड़की का एज 18 साल से ज़्यादा होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, 18 साल 18 साल से जो है यानी 18 ईयर्स से नीचे नहीं होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जो है आ, वो जो है लड़की अनमैरिड होना चाहिए, यानी इसको लड़की का जो है ये पहला शादी होना चाहिए। लड़की सबसे पहले बता दिया आपको कि 18 साल से ज़्यादा होना चाहिए। दूसरा बताया आपको कि अनमैरिड होना चाहिए, वो लड़की का ये वाला शादी जिसके लिए अप्लाई कर रही है पैसा के लिए वो उसका पहला शादी होना चाहिए। इसके अलावा जो है वो वेस्ट बंगाल में जो अप्लाई कर रही है वो वेस्ट बंगाल का बॉर्न होना चाहिए, यानी पैदाइश उसका यहीं होना ज़रूरी है या कम से कम पाँच साल से वेस्ट बंगाल में रहती हो तभी एप्लीकेशन कर सकती है। फैमिली इनकम जो है डेढ़ लाख से एनुअली कम होना चाहिए। इसके अलावा जो ग्रूम से यानी जो लड़का से उसका शादी हो रहा है उसका एज ट्वेंटी वन ईयर्स से ज़्यादा होना चाहिए और उसका बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है क्योंकि पैसा जो है बैंक अकाउंट में होगा। तो दोस्तों ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आपको बता दिए कि 18 साल से लड़की को ज़्यादा होने होगा, उसका पहला शादी होना चाहिए। इससे पहले अगर शादी हो गया होगा तो बार बार अप्लाई नहीं कर सकती, एक ही बार पैसा मिलेगा। और वेस्ट बंगाल का रेसिडेंट होना चाहिए, यहाँ उसका बॉर्न होना ज़रूरी है। अगर नहीं भी बॉर्न हुई है तो कम से कम पाँच साल वेस्ट बंगाल में रहना ज़रूरी है। फैमिली इनकम जो है वो डेढ़ लाख से एनुअली कम होना चाहिए। लड़का का एज जो है इक्कीस साल से ज़्यादा होना चाहिए और बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है। तो दोस्तों अब हम लोग बात करेंगे कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट का ज़रूरत पड़ेगा आपको रूपश्री स्कीम अप्लाई करने के लिए। सबसे पहले दोस्तों आपके पास एज प्रूफ होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, एज प्रूफ के लिए आप कुछ भी सर्टिफिकेट रख सकते हो। आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट हो, आपका वोटर आईडी कार्ड हो, पैन कार्ड हो, माध्यमिक का एडमिट कार्ड हो, आधार कार्ड भी चलेगा, प्राइमरी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट भी चलेगा। कुछ भी लड़की का एज प्रूफ करने के लिए ये सारा डॉक्यूमेंट में से कुछ भी चलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको अनमैरिड सर्टिफिकेट लगेगा, आपको फैमिली इनकम का सर्टिफिकेट लगेगा, आपको रेसिडेंट प्रूफ चाहिए होगा, लड़की का बैंक अकाउंट लगेगा जैसे आपको बताइए। इसके अलावा दोस्तों उसका जो ग्रूम है यानी जिस लड़के से शादी हो रहा है उसका भी एज प्रूफ के लिए उसका PAN card, voter ID card, birth certificate, school का admit card, Aadhaar card, primary school का लिविंग सर्टिफिकेट कुछ भी जो है होना ज़रूरी है। इसके अलावा दोस्तों दोनों का पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगेगा, यानी लड़की का भी और लड़का का भी। ये सारा डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है, तभी आप इस स्कीम के लिए, रूपश्री स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों अब बात उठता है कि आप किस तरीके से अप्लाई करोगे। तो दोस्तों एकदम सिंपली है, आप ऑनलाइन भी फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो, डाउनलोड करके फिलअप कर सकते हो, ठीक है। या इसके अलावा जो है आप किसी भी एरिया में रहो, आपको बीडीओ ऑफिस, आपको एसडीओ ऑफिस या आपको आपका कारपोरेशन ऑफिस में जो है तीनों जगह जो है आपको फॉर्म आसानी से मिल जाएगा। आपको सिंपली वहाँ से फॉर्म लाना है, बीडीओ, एसडीओ या फिर कारपोरेशन से, और वहाँ के वहाँ से लाने के बाद आपको फिलअप कर लेना है। और आपको स्क्रीन में नज़र आ नज़र आता होगा इस तरीके से फॉर्म है। सिंपली आपका बेसिक details चाहिए लड़की का और लड़का का, दोनों आपको बेसिक details भेजने के बाद जो है आपको जो मैरिज का आपका इनविटेशन कार्ड है, शादी का कार्ड, उसके साथ आपका सारा डॉक्यूमेंट वगैरह जो है अटैच कर देना है। और उसके बाद जो है इसको कोई भी यानी बीडीओ, एसडीओ या फिर आपको जो है कारपोरेशन में ले आके इसको जमा कर देना है। जमा कर देने के बाद जो है तीस दिन के अंदर आपका वेरिफिकेशन के लिए बीडीओ से या एसडीओ से या कमिश्नर से यानी कारपोरेशन से जो है आदमी लोग आपका घर में आएगा वेरिफिकेशन करने के लिए, और वेरिफिकेशन हो जाने के बाद जो है वो आपका अकाउंट में पैसा आ जाएगा।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये सिंपल प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा और आपका, आपको जो है आज का video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है तो video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ video को शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो दोस्तों आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि फ्यूचर में जब भी कोई नया video आएगा तो दोस्तों उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। और दोस्तों अगर आप फेसबुक या इंस्टाग्राम कहीं पे भी हैं तो दोस्तों आप मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, क्योंकि दोस्तों video से रिलेटेड जितना भी अपडेट रहता है मैं फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों जगह देता रहता हूँ। तो दोस्तों आपको स्क्रीन में नज़र आता भी होगा, डिस्क्रिप्शन में मेरा आईडी दिया हुआ भी है। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ।